हेलो गाइस, आप अगर पांच प्रोटेक्टिव डॉग ब्रीड के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ जुड़े रहिए। इस वीडियो में कुछ मस्कुलर साथ साथ स्ट्रॉन्गेस्ट डॉग ब्रीड के बारे में जानने वाले हैं, जो कि काफ़ी अच्छे Guard dog भी है, प्रोटेक्शन के लिए भी बेस्ट रहेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो अभी लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर का बटन दिया होगा, वहाँ पे क्लिक कर लीजिए। आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लिस्ट स्टार्ट होती है नंबर फाइव Bull mastiff से। One of the popular dog breed जिनको नाइनटीन सेंचुरीज के दौरान डेवलप किया गया था as a guard dog. Bull mastiff एक मैस्टिफ टाइप डॉग ब्रीड है जो कि सॉलिड बिल्ड और शॉर्ट मजल्स के साथ देखने को मिलता है। इन डॉग ब्रीड का ओरिजिन यूनाइटेड किंगडम से है और इनको ए ने भी रजिस्टर्ड किया यानी रिकॉग्नाइज किया है। ये one of the powerful dog breed है जो काफ़ी अच्छे वॉच डॉग होते हैं। वॉच डॉग के मामले में काफ़ी ज़्यादा बेहतर होते हैं और थोड़ी सी ट्रेनिंग इनको दी जाए तो प्रोटेक्शन के मामले में या आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं। इनकी टेम्परामेंट्स की बात करूँ मैं तो ये अलर्ट, क्लाम, करेजियस और पावरफुल डॉग ब्रीड्स होते हैं और इन सब रीजंस के चलते ये डॉग ब्रीड हमारी इस टॉप फाइव की लिस्ट में है। आगे बढ़ते हैं नंबर फोर पे, Doberman Pinscher, one of the popular dog breed जिनको एज अ Guard dog की तरह आजकल काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इनको डेवलप ही Guard dog की तरह किया गया है। लुइस डॉबरमैन जो कि एक टैक्स कलेक्टर थे, उन्होंने अपनी प्रोटेक्शन के लिए इनको डेवलप किया था। उसके बाद से dog breed as a guard dog काफ़ी पॉपुलर हुई है और आज के समय में कई सारे ओनर्स साथ साथ कई सारे
पेट लवर इनको एज अ पेट अपने साथ रख रहे हैं।
डॉबरमैन का ओरिजिन जर्मनी से है और इनकी टेम्परामेंट्स की बात करूँ मैं, ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, अलर्ट होते हैं, फियरलेस होते हैं, साथ साथ काफ़ी प्रोटेक्टिव भी होते हैं। अगर आप इन्हें बेबीज़ के साथ भी रखना चाहते हो उनकी प्रोटेक्शन के लिए तो आप रख सकते हो, लेकिन इनको सोशलाइज करना काफ़ी ज़रूरी है बचपन से ही। अगर ट्रेनिंग पे भी थोड़ा और ध्यान दो तो ये आपकी हर कमांड काफ़ी ईजीली मानेंगे और आपकी प्रोटेक्शन के लिए कुछ भी करेंगे और इसी वजह से ये डॉग ब्रीड आता है टॉप फाइव की लिस्ट में। नंबर थ्री पे आता है Cane corso. ये डॉग ब्रीड को देख के ही आप समझ गए होंगे कि ये Guard dog के लिए ही बना है। साथ साथ इन डॉग ब्रीड को हर्डिंग के लिए यानी कैटल जो होती है, शिप्स होती है, उनकी हर्डिंग के लिए भी यूज़ किया जाता था। हंटिंग गेम्स में भी इन डॉग ब्रीड का यूज़ किया जाता था। ये सुपर पावरफुल होते हैं, साथ साथ काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर डॉग ब्रीड है, इसलिए इनको एक्सरसाइज और ट्रेनिंग की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये डॉग ब्रीड का ओरिजिन इटली से है। उनकी टेम्परामेंट्स की बात करूँ मैं, ये डॉग ब्रीड काफ़ी चेयरफुल, करेजियस, लॉयल होते हैं और प्रोटेक्टिवनेस में भी काफ़ी ज़्यादा आगे आते हैं। इनकी सोशलाइजेशन पे ज़रूर से ध्यान दें, क्योंकि अगर इनकी सोशलाइजेशन पे ध्यान ना दिया जाए तो मे बी ये एग्रेसिव डॉग ब्रीड बन सकते हैं। और इनकी मस्कुलरिटी को चलते, फियरलेस नेचर के चलते इनको कई सारे लोग एज अ Guard dog रख रहे हैं, साथ साथ कंपेनियन डॉग ब्रीड भी रख रहे हैं। तो इसी के चलते ये डॉग ब्रीड आता है हमारी इस लिस्ट में। नंबर टू, Rottweiler. कई सारे लोगों ने इन डॉग ब्रीड को देखा भी होगा या फिर देखते होंगे या फिर उनके पास होंगे भी, और ज़्यादातर लोग इनको एज अ Guard dog रखते हैं। साथ साथ आजकल इनको कंपेनियन डॉग ब्रीड में भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ करने लग गए हैं लोग। इन डॉग ब्रीड को पुराने समय में कार्ट पुल करने के लिए या फिर हर्डिंग के लिए यूज़ किया जाता था।
और इनकी टेम्परामेंट्स की बात करूँ तो मैं काफ़ी चेयरफुल, लॉयल, करेजियस, फियरलेस और काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टिवनेस होता है। Rottweiler ऐसे तो काफ़ी अच्छे डॉग ब्रीड होते हैं, आप उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग करो, सोशलाइजेशन करो तो ये काफ़ी अच्छे से रह सकते हैं और एग्रेसिव भी नहीं बनेंगे। लेकिन अगर आप इनको प्रॉपर ट्रेनिंग ना दो, सोशलाइजेशन ना कराओ तो ये डॉग ब्रीड एग्रेसिव हो सकते हैं। इनके फियरलेस नेचर के कारण भी इनको कई सारे टास्क में यूज़ किया जाता है, जैसे कि मिलिट्री में, के नाइन यूनिट में, ऐसे ही अलग अलग टास्क में, क्योंकि ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा फियरलेस होते हैं, साथ साथ स्ट्रॉन्ग भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। और अगर आपको सिर्फ फ्रेंडली डॉग ब्रीड चाहिए तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इन डॉग ब्रीड के साथ ना जाए, क्योंकि ये डॉग ब्रीड को हैंडल करने में आपको थोड़ा एक्सपीरियंस और इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत होती है। लेकिन अगर ये डॉग ब्रीड एक बार आपके साथ सोशलाइज हो जाए, आपके लिए लॉयल हो जाए, तो ये आपकी प्रोटेक्शन के लिए कुछ भी कर सकते हैं। और इन सब वजह से ये डॉग ब्रीड आता है इस लिस्ट में नंबर टू पे। बात करते हैं नंबर वन German shepherd की। इस डॉग ब्रीड का नाम लेते ही आप समझ गए होंगे कि ये कैसी दिखती है और कौन सी डॉग ब्रीड है, क्योंकि ये डॉग ब्रीड इंटेलिजेंस के मामले में तो काफ़ी आगे आती ही है, साथ साथ गार्डिंग के मामले में भी काफ़ी ज़्यादा आती है। और आज के समय में ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, इसलिए सब लोग इनको एज अ पेट भी एडॉप्ट करते हैं। इन डॉग ब्रीड को भी एज अ हर्डिंग के लिए डेवलप किया गया था, यानी पुराने समय में ये एज अ शीप हर्डिंग के लिए या फिर कैटल हर्डिंग के लिए यूज़ किए जाते थे। इन डॉग ब्रीड की ओरिजिन की बात करूँ मैं तो इनका ओरिजिन जर्मनी से है। और इनके टेम्परामेंट्स की बात करूँ तो ये ज़्यादा काम, इंटेलिजेंट, लॉयल, प्रोटेक्टिवनेस, करेजियस और फियरलेस डॉग ब्रीड होते हैं। बात करूँ सोशलाइजेशन की और ट्रेनिंग की तो इन्हें भी ज़रूरत होती है सोशलाइजेशन और ट्रेनिंग की। अगर आप इन्हें एक चीज़ सिखा देते हो तो ये जल्द से जल्द सीख लेते हैं और आपकी कमांड को जल्द से जल्द मानते हैं। इन डॉग ब्रीड की थोड़ी एक्सरसाइज पे ज़रूर से ध्यान दें, काफ़ी एनर्जेटिक तो होते ही है, इसलिए इनको एक्सरसाइज की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। कई बार कई सारे मामलों में इन डॉग ब्रीड में अपने ओनर की प्रोटेक्शन की है और इन सारे वजहों के कारण ये डॉग ब्रीड को एज अ मिलिट्री डॉग भी यूज़ किया जाता है, सर्च एंड रेस्क्यू मिशंस में भी किया जाता है, ऐसे ही अलग अलग टास्क में इन डॉग ब्रीड का यूज़ किया जाता है। और इसी की वजह से ये डॉग ब्रीड आती है हमारी इस लिस्ट के नंबर वन पे। अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं, हम जल्द से जल्द लाने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक अभी कर दीजिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.